और आज की बहस के मुद्दे क्या हैं? राम मंदिर, मुस्लिम आरक्षण जैसे मुद्दों पर BJP ने क्या विपक्ष को फंसा दिया है? आज की डिबेट का पहला मुद्दा यह है। दूसरा मुद्दा है, PM Modi ने विपक्ष को अपनी पिच पर आने पर मजबूर कर दिया है। और तीसरी बात, क्या BJP तुष्टिकरण के खिलाफ ध्रुवीकरण की नीति अपना रही है? क्योंकि एक तरफ अगर सपा, कांग्रेस, ओवैसी, लेफ्ट, आरजेडी तुष्टिकरण कर रहे हैं तो क्या BJP ध्रुवीकरण कर रही है? यह भी आरोप है। आज इन तीन बड़े मुद्दों पर होगी देश की सबसे प्रमाणिक और बड़ी चर्चा। आइए मेहमानों के साथ आपका परिचय करा देते हैं। सबसे पहले मेरे युवा मित्रों के लिए जोरदार तालियां, इस देश की जनता जनार्दन के लिए जोरदार तालियां जो हर बार वोट देती है और चुन के लाती है। गौरव भाटिया, BJP के राष्ट्रीय प्रवक्ता और सुप्रीम कोर्ट एडवोकेट, जोरदार तालियों से उनका अभिनंदन है। राजकुमार भाटी, समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता और प्रवक्ता, जोरदार तालियों के साथ उनका अभिनंदन है। कंचना यादव, आरजेडी पार्टी की नेता प्रवक्ता, उनका अभिनंदन है। मेरे साथ मौजूद है सत्यप्रकाश मिश्रा, जनता दल यूनाइटेड के नेता प्रवक्ता, उनका अभिनंदन है। और विवेक श्रीवास्तव है नेता लेफ्ट के, उनका अभिनंदन है। इंडिया अलायंस के घटक दल है। आप तमाम लोगों का अभिनंदन है इस चर्चा के अंदर। इस चर्चा की शुरुआत करता हूं और मैं सीधा आता हूं कंचना यादव आपके पास। क्या आपको लगता है कि आप लोग अगर तुष्टिकरण कर रहे हैं तो BJP वाले ध्रुवीकरण कर रहे हैं? आरोप यही लगता है, लेकिन आपको तुष्टिकरण की जरूरत क्यों है? 50 सेकंड।
देखिए अमित जी, हमारे बीच में युवा बैठे हैं, सबसे पहले मैं इनकी बात करूंगी। यूथ हमारे देश में पता है कितने हैं? 35 करोड़ लगभग, मतलब टोटल जनसंख्या का 27 से 28% यूथ है। और मुसलमान कितने हैं? 20%, 20 करोड़, और परसेंटेज में 14%। यानी हमारे देश में यूथ की संख्या, नौजवानों की संख्या मुसलमानों से ज्यादा है। लेकिन क्या आपने प्रधानमंत्री NARENDRA MODI जी के रैलियों में मुसलमानों के अलावा यूथ की बात सुनी? क्या आपने रोजगार की बात सुनी, सरकारी नौकरी की बात सुनी, पेपर लीक जैसे मुद्दे पर क्या आपने बात सुनी? तो ये कौन कर रहा है?
गौरव भाटिया, विकास का मुद्दा, रोजगार का मुद्दा BJP को सूट नहीं करता, या फिर आपका एजेंडा वो है ही नहीं? आपको ध्रुवीकरण और तुष्टिकरण में मजा आता है पॉलिटिकली।
मैं मैं बता देखिए, ये गर्व की बात है कि प्रधानमंत्री जी ने अपनी हर सभा में, अमित शाह जी ने, जेपी नड्डा जी ने हर सभा में पहले ये बताया है कि 10 साल क्या किया है। दसवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था को पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना दिया। पेपर लीक की बात कर रहे हैं, मैडम को यह भी नहीं पता है कि पेपर लीक अगर होगा, सख्त कानून लाए हैं तो वो NARENDRA MODI जी है।
जी।
और मैं इधर अगर बात करूं, सवाल जरूर पूछिएगा। रामगोपाल यादव इनके चीफ जनरल सेक्रेटरी है, क्या कह रहे थे मालूम है?
भव्य राम मंदिर का नक्शा थोड़ा खराब है। अरे नक्शा नहीं खराब है, जहां प्रभु राम आ गए तो नक्शे की क्या मजाल है। वो मंदिर पावन है, पवित्र है, हमारी आस्था का केंद्र है, लेकिन इनके दिमाग का संतुलन खराब है, इनकी नीयत खराब है, ये बात आप जान लीजिए।
राजकुमार भाटी, क्या आपको लगता है कि राजनीति में सबको अपने ढंग से पॉलिटिक्स करने का हक है? भारत में लोकतंत्र है तो सबको अपने बयान देने का हक है, लेकिन आज का सवाल जो है वो बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है। विपक्ष को तुष्टिकरण सूट करता है और BJP को ध्रुवीकरण सूट करता है, दोनों अपने हिसाब से बयान देते हैं।
आपके भी और BJP प्रवक्ता के भी दोनों के सवालों का जवाब मिल जाएगा अगर आप मेरे नेता श्री अखिलेश यादव जी का और इनके नेता माननीय मोदी जी का दोनों का भाषण अगर सुन लें। जब वो रैली में बोलते हैं, चुनाव प्रचार चल रहा है, दोनों के सारे भाषण यूट्यूब पे मौजूद हैं, कोई भी जाके यूट्यूब पे सुन सकता है। हमारे नेता अखिलेश यादव जी लगातार रोजगार का मुद्दा उठा रहे हैं, लगातार महंगाई भ्रष्टाचार का मुद्दा उठा रहे हैं, जो पिछड़े वर्गों को आरक्षण में लूट हुई है उनके साथ उनको न्याय का मुद्दा उठा रहे हैं, किसान की एमएसपी की गारंटी का मुद्दा उठा रहे हैं, बहन बेटियों की सुरक्षा का मुद्दा उठा रहे हैं, देश के और प्रदेश के विकास का मुद्दा उठा रहे हैं।
जी। जी।
माननीय मोदी जी अपने भाषणों में क्या कह रहे हैं? ये अगर आपके पास चार भैंस हैं तो भैंस छीन ले जाएंगे, मंगलसूत्र उतरवा लेंगे, जो अगर आपका चार कमरे का मकान है दो कमरे छीन लेंगे। अब तो बस ये कहना बाकी हो गया कि जिसके पास चार बच्चे हैं दो बच्चे कांग्रेस छीन ली जाएगी। मतलब मानसिक संतुलन उनका बिगड़ा है जो इस तरह की उलझुल बातें कर रहे हैं, या मानसिक संतुलन उस नेता का बिगड़ा है, उस पार्टी का बिगड़ा है जो जनता के अवाम के मुद्दे उठा रहा है।
जी। लेकिन नक्शा किसका बिगड़ा है?
और अगर
नक्शे पे नहीं।
नक, नक्शा किसका बिगड़ा है?
अगर अगर अमीश जी, अगर इस देश की सारी राजनीतिक पार्टियां जनता के असली मुद्दों पर वोट मांगने लगे तो ये देश बहुत सुंदर देश बन जाएगा।
जी।
और अगर इस देश को भटकाने का प्रयास किया जाएगा, हिंदुओं को मुसलमानों से डराया जाएगा, सिखों को जैनों से डराया जाएगा, दलित को ब्राह्मण से डराया जाएगा, तो ये देश की इसका नक्शा बिगड़ता चला जाएगा।
अच्छा, अभी जो उत्तर दे दूं
ठीक है, इस देश का नक्शा बिगड़ जाएगा। एक सेकेंड, पहले एनडीए के दूसरे पार्टनर आ जाए।
जरूर, प्लीज प्लीज आप प्लीज।
सर, तो नक्शा कौन बिगाड़ रहा है देश का? अभी तक तो अभी तक तो रामगोपाल जी ने बोला मंदिर का नक्शा ठीक नहीं है इसलिए मंदिर बेकार है।
इस बात को समझिए,
अब मैं पूछ रहा हूं, ये कह रहे हैं कि आप तो एनडीए जो है वो देश का नक्शा ही खराब कर रहे हैं।
कहीं ना कहीं ये जो छोटी मोटी कांग्रेस के सहयोगी पार्टियां हैं, ये कांग्रेस के तुष्टिकरण की सदस्य हैं। हम बिल्कुल सबका साथ सबके विकास में यकीन करने वाले एनडीए हैं, सामाजिक न्याय के साथ विकास करने वाला एनडीए है। अगर इस देश में किसी खास वर्ग को अगर आप टारगेट करके उसकी बात को दूसरे वर्ग के खिलाफ खड़ा करेंगे तो आप किसी न किसी का वोट मांग रहे हैं, तो एनडीए जवाब देगा उस पर। NARENDRA MODI की सरकार ने अगर आर्थिक आधार पर पिछड़े लोगों को 10% आरक्षण दिया तो क्या अल्पसंख्यक वर्ग उसका सदस्य नहीं बना?
जी।
अगर स्वच्छता अभियान शुरू हुआ, यदि जो जितनी तरह की योजना है, क्या अल्पसंख्यकों को उसका लाभ नहीं मिला? मेरा प्रश्न यह है कि मैं ये मानता हूं कि ये समाजवादी पार्टी या राष्ट्रीय जनता दल मुसलमानों का भी कल्याण नहीं करती, क्योंकि सच्चर कमेटी का रिपोर्ट कांग्रेस 10 साल उस रिपोर्ट पर बैठी रही, बताया कि मुस्लिम वर्ग बहुत पिछड़ा है, तो ये 55 सालों की सरकार रही, 10 साल यूपीए की सरकार रही, उसके बाद भी ये मुस्लिम वर्ग पिछड़ा कैसे छूट गया भाई?
पॉइंट जी।
आपने BJP के प्रवक्ता से पूछा कि भाई आप डेवलपमेंट की बात नहीं करते, विकास की बात नहीं करते, जॉब्स की बात नहीं करते, आप तो ध्रुवीकरण की बात करते हैं। तो हमारे प्रवक्ता मित्र जो भाजपा से आए हैं गौरव भाटिया जी, उन्होंने बोला नहीं, हमारी तो हर स्पीच में साहब हम तो पहले डेवलपमेंट की बात करते हैं, नौकरी की बात करते हैं, आप ही नहीं दिखाते हैं अमीश जी, आप ही दिखाते हैं कि ये ध्रुवीकरण करते हैं, ये तो करते हैं डेवलपमेंट की बात, ऐसा ही कह रहे हैं।
मैंने तो कहा ही नहीं, मैंने कहा ही नहीं। अरे आप चाइना का टीवी छोड़िए, भारत के चैनल देखना शुरू करिए।
नहीं नहीं, अब चाइना कहां से आ गया? मैं तो वो कह रहा
मैं
जी जी।
हूं, यानी कि
बता रहा हूं आपका ट्यूनिंग गलत है।
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, अपनी बात को कंप्लीट कर
यानी कि जब उत्तर नहीं है,
हाँ
ले, पचास सेकंड।
जब उत्तर नहीं है और एंकर ने और चैनल ने पकड़ा और पूछा सवाल कि डेवलपमेंट पे क्यों नहीं लाते हो, तो उल्टा मीडिया के ऊपर ही उन्होंने उंगली उठाई।
करे करे,
पहली बात। दूसरी बात पे आते हैं, परिवारवाद। बृजभूषण शरण सिंह कौन है? उस कॉन्स्टिट्यूएंसी से किसको टिकट मिला है? उनके सुपुत्र को मिला है, यानी कि बाप और बेटा या परिवार हुआ या नहीं? क्या क्वालिफिकेशन है बृजभूषण शरण सिंह जी की? बाहुबली हैं। एक बहुत अच्छा जमावड़ा इकट्ठा हुआ था उन लड़कियों का जो रेसलिंग करती थी, पीड़ित थी, जंतर मंतर पे हम भी गए थे, उनके बेटे को दिया गया। ये परिवारवाद है या नहीं है? कौन है वसुंधरा राजे के बेटे?
मैं उत्तर दे दूं,
क्या उनको टिकट मिला है कि नहीं मिला? पचास गिना, गिना दूंगा नाम आपको।
लेकिन गौरव भाटिया, जो बात विवेक जी को कई बातों से बहुत तकलीफ है।
मैं उत्तर मैं मैं उत्तर दूंगा।
जी।
देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पे सपा के प्रवक्ता ने एक बात कही कि अखिलेश यादव का भाषण आपने सुना नहीं, और मैं आपको बताऊं कि वो सुनने लायक कुछ बोलते तो नहीं है, लेकिन मजबूरन हमें सुनना पड़ता है क्योंकि डिबेट में आना होता है। तो मैंने उनका वक्तव्य सुना और गलत हूं तो मेरे साथी हैं, मुझे तुरंत कहे गौरव भाटिया गलत बोल रहे हो। उन्होंने जब इनकी नेत्री ने कहा कि वोट जिहाद कर डालो, तो अखिलेश यादव के सामने अमित देवगन जैसा एक पत्रकार गया, उसने कहा ये क्या है? कह रहे जोश में बोल दिया होगा। अब बताओ, जोश में वोट जिहाद कर रहे हैं। अगर भारत के हिंदू जो बहुसंख्यक हैं इस तरह की मानसिकता रख लें तो सुपड़ा साफ हो जाएगा, एक सीट नहीं आएगी, याद रखना। दूसरी बात, और मैं फिर से कहूंगा, विरासत में गद्दी मिल सकती है, अखिलेश यादव को मिली थी, बुद्धि नहीं मिल सकती है, उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ती है।
ठीक है, ठीक है गौरव।
एक मिनट, एक मिनट प्लीज।
जी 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 जी।
इसीलिए दोबारा 2022 में जनता ने मोहर लगाई, योगी आदित्यनाथ जी को पुनः मुख्यमंत्री बनाया। अब।
क्या अखिलेश